दुनिया में कोई काम छोटा या बड़ा नहीं होता बस जिस काम को किया जा रहा है वो माइने रखता है उस काम से समाज में देश में क्या बदलाव आ रहा है वो जरूरी है अक्सर कहा जाता है दुनिया में ऐसे कोई काम नहीं जो नारी शक्ति नहीं कर सकती ऐसा ही एक अनोखा काम जैपुर की माया देवी कर रही है जिसे देखकर लोग दंग रह जाते हैं माया देवी जैपुर के त्रिवेणी नगर शम्शान घाट में लावरिस लाशों का दहा सं करती हैं अपने इस काम को लेकर माया देवी कहती है कि मैं कोई गलत काम नहीं कर रही हूं जो कर रही हूं वैं समात सेवा है माया देवी जब 6 साल की थी तब उनके पिता जी का देहांद हो गया था उनके पिता जी से ही उन्हें ये काम विरासत में मिला माया देवी बताती है कि उनके पिता के देहांद के बाद उनकी माता ने लाशों के दहा संसकार का काम शुरू किया मा के साथ ही वह काम पर लग गई माया देवी का कहना है कि इस काम से उन्हें किसी प्रकार का डर नहीं लगता वे अपने बच्चों के साथ शम्शान घाट में ही रहती हैं और निश्चित होकर लोगों के दाहा संसकार करती है और अपने परिवार को भी पालती है कि अजया डागन तो 60-60 साल प्ना समाल कितने लासो का दाहा संस्कार किया ओगा अपने लगबग इसी काम जब आपने घर का गोजारा चलता है साफ चलता है यही नहीं चलता है मामा लेटीन साफ के देटी हूँ है आप रहती हैं यही हैं यह समसान घाट में रहती हैं आपके कितने बेटे हैं अबी मेरे पांस बेटे तो गए उपर भगवान करें एक गेटा चार लड़की लड़कियों की शादी होगी किसी और बच्चों को इनका इस काम में थोड़ने आभी आपने किसी नहीं लगा रखाया आपने आपने इसा दोनी बच्ची है चोटी वाली ते मेरे को थोड़ा बहुत सारा लगाई देती है लेकिन नहीं नहीं करती है